Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे कि RAS first grade, second grade, REET, Rajasthan police constable SI, patwar, ग्राम सेवक, राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी एवं अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान कला संस्कृति की क्विज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी 43 क्विज है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों अपनी इसमें 44 नंबर की क्विज है। प्रत्येक क्विज के अंदर आपको 40 प्रश्न दिए जाते हैं रोजाना, जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। दोस्तों अगर आपने पिछली 43 क्विज अगर नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान कला संस्कृति क्विज के नाम से, वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। देखिए, राजस्थानी लोक जीवन में भराड़ी क्या है? अब यहाँ पे पूछा गया है ये भराड़ी क्या है, तो सीधा सा सिंपल सा राइट आंसर हो जाएगा इसका, वो है देखिए आदिवासी भीलों द्वारा लड़की के विवाह पर घर की दीवार पर बनाया जाने वाला लोक देवी का चित्र है। यानी कि जैसे आदिवासी भीलों के अंदर किसी लड़की का विवाह होता है और विवाह के अवसर पर दोस्तों घर की दीवार पर लोक देवी का चित्र बनाया जाता है, उसको बोलते हैं दोस्तों भराड़ी। ठीक है, क्या बोलते हैं? भराड़ी। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, दीवार पर चित्र, ये आपको याद रखना है, और किसका? लोक देवी का। आगे देखिए सेकंड नंबर प्रश्न है, वह माता कौन है जिसके दर्शन व भक्ति लोग विशेष रूप से राजनीतिक पद व मंत्री पद पाने के लिए करते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यहाँ पे पूछा गया है कि वह माता कौन है जिसके दर्शन व भक्ति लोग विशेष रूप से राजनीतिक पद व मंत्री पद पाने के लिए करते हैं, तो वो माता कौन सी है? तो वो है दोस्तों ब्राह्मणी माता। कौन सी माता? ब्राह्मणी माता। और ब्राह्मणी माता क्यों प्रसिद्ध है वो भी दोस्तों आप सभी को पता होगा कि जो ब्राह्मणी माता है इनकी जो पीठ की पूजा होती है, क्या होती है? इनकी पीठ की पूजा होती है। और एक और आपने देखा होगा जो वसुंधरा राजे है वो दोस्तों बाड़मेर की सॉरी बांसवाड़ा की साइड में एक मंदिर में खूब जाती थी। ठीक है, और वहाँ पर दोस्तों खूब मन्नतें वगैरह करती थी और उस मंदिर का नाम था त्रिपुरा सुंदरी। ठीक है, और वो मंदिर था बांसवाड़ा में। और जो ब्राह्मणी माता का मंदिर है ये दोस्तों सोरसेन बारा में है। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और एकमात्र देवी जिनकी पीठ की पूजा होती है वो है ब्राह्मणी माता। ठीक है, तो इसका right answer B number option सही उत्तर है। आगे देखिए, बाल रोगों के निदान हेतु दौसा की किस देवी की मान्यता है? बाल रोगों के निदान हेतु दौसा की किस देवी की मान्यता है? तो वो है दोस्तों इसमें बीजासनी माता। कौन सी माता? बीजासनी माता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बीजासनी माता। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें चौरासी नंबर प्रश्न है, चूहों की देवी के रूप में प्रसिद्ध है। तो दोस्तों सबको पता है, तो बात हो रही है यहाँ पे करणी माता की। ठीक है, और करणी माता के बारे में आप सभी को पता है कि करणी माता का जो वास्तविक नाम था वो था रिद्धिबाई। क्या नाम था? रिद्धिबाई। ठीक है, रिद्धिबाई। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा करणी माता, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। कहाँ पर है इनका मंदिर? देशनोक बीकानेर में इनका मुख्य मंदिर है। और इनका जो जन्म है वो कहाँ पर हुआ था? तो दोस्तों सुआय एक स्थान है, सुआय। ठीक है, ये स्थान है दोस्तों सुआय, और ये कहाँ पर पड़ता है? जोधपुर में। ठीक है, यहाँ पर करणी माता का जन्म हुआ था चारण परिवार में। ठीक है, बचपन का नाम था इनका रिद्धिबाई, और इनका मुख्य मंदिर देशनोक बीकानेर में है, जिसे चूहों का मंदिर भी कहा जाता है, और चूहों को काबा कहा जाता है। सफ़ेद काबे के दर्शन शुभ लाभ शुभ माने जाते हैं। कैसे माने जाते हैं? शुभ। और करणी माता को डाडी वाली डोकरी भी कहा जाता है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और करणी माता का जो प्रतीक है वो है दोस्तों चील। ठीक है, आगे देखिए, देशनोक में करणी माता के मुख्य मंदिर, यानी कि दोस्तों देशनोक में करणी माता के मंदिर में सफेद चूहे के दर्शन को शुभ माना जाता है। इस सफेद चूहे को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? तो दोस्तों मैंने भी आपको बताया, उसको काबा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? काबा कहा जाता है। तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें छियासी नंबर प्रश्न है, जोधपुर रियासत की कुलदेवी कौन थी? तो जोधपुर रियासत की कुलदेवी है वो कौन थी? तो वो है दोस्तों नागणेची माता। कौन सी? नागणेची माता। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, नागणेची। ठीक है, आगे देखिए, मेवाड़ के सिसोदिया वंश की कुलदेवी कौन थी? मेवाड़ के सिसोदिया वंश की कुलदेवी कौन थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बाण माता। कौन सी? बाण माता है ये दोस्तों मेवाड़ का जो सिसोदिया वंश है उसकी कुलदेवी मानी जाती है। तो इसका right answer A number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, नवरात्रा का लखी मेला किस प्रसिद्ध लोक देवी के संबंधित है? किस लोक देवी से संबंधित है नवरात्रा का लखी मेला? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों केला देवी। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, केला देवी। ठीक है, और आप सभी को पता है जो कैला देवी का जो मंदिर है वो कहाँ पर है? करौली के अंदर। कौन सी पहाड़ी पर बना हुआ है मंदिर ये? तो दोस्तों त्रिकुट पहाड़ी, ठीक है, त्रिकुट पहाड़ी पर करौली में कैला देवी का मंदिर बना हुआ है। और आप सभी को पता है कि जो कैला माता है इनके भक्तों को लांगुरिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लांगुरिया कहा जाता है। और लांगुरिया गीत है वो इन्हीं माता के मंदिर में गाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। और चैत्र शुक्ल अष्टमी, चैत्र शुक्ल अष्टमी को इनका लक्खी मेला लगता है, ठीक है। इनको माता जी का सौम्य रूप माना जाता है। यह शक्ति का रूप नहीं है, केवल चैत्र नवरात्रा में ही मेला लगता है, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर कैला देवी लक्खी मेला लगता है, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान की लोक देवी नहीं है? तो राजस्थान की कौन सी इसमें लोक देवी नहीं है वो अपने को इसमें बताना है। देखिए यहाँ पे छींक माता, शीला माता, आवरी माता और हिडिंबा माता। और आप सभी को पता है कि हिडिंबा माता का जो मंदिर है वो कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश। जब आप शिमला घूमने जाओगे, मनाली घूमने जाओगे तो वहाँ पर ये मंदिर आएगा, हिडिंबा माता का मंदिर, ठीक है। और बाकी छींक माता का तो आप सभी को पता है कहाँ पर मंदिर है, तो ये जयपुर में मंदिर है। शीला माता का भी जयपुर में मंदिर है और आवरी माता का भी दोस्तों मंदिर है राजस्थान में ही। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें हाडाओं की कुलदेवी कौन है? जो हाडा राजपूत थे उनकी कुलदेवी कौन थे ये अपने को बताना है। तो वो है दोस्तों आशापुरा माता। कौन सी? आशापुरा माता है ये दोस्तों हाडा राजवंश की कुलदेवी मानी जाती है, ठीक है। ये अब आपको इसमें याद रखना। हाडा कौन थे? तो चौहान थे। और चौहानों की कुलदेवी कौन थी? आशापुरा माता। तो सीधा सा है, यहाँ पे आप चौहानों की कुलदेवी भी बोल सकते हो और चौहानों की ही एक शाखा है जिसका नाम है हाडा, ठीक है। और हाडा की भी सीधा सा है आशापुरा माता है। तो इसका right answer B number option सही उत्तर। आगे देखिए, जीर्ण माता के शिखर स्थित अष्टभुजी प्रतिमा वाले मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? जीर्ण माता के शिखर स्थित अष्टभुजी प्रतिमा वाले मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था दोस्तों किसने? तो राजा हट्टड ने करवाया था, ठीक है। शिखर में अष्टभुजी प्रतिमा वाले मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो राजा हट्टड ने, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, किस देवी को कभी मांस का भोग नहीं लगाया गया? ऐसी कौन सी देवी है जिसको कभी मांस का भोग नहीं लगाया गया? तो वो है दोस्तों कैला देवी, ठीक है। कैला देवी को कभी भी मांस का भोग है वो नहीं लगाया गया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है बी नंबर का ऑप्शन, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और जीर्ण माता के शीला देवी के तो बकरा चढ़ा देते हैं, ठीक है। तो इसमें सी बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, जालोर के सोनगरा चौहान शासकों की कुलदेवी कौन थी? जालोर के सोनगरा चौहान शासकों की कुलदेवी कौन थी? तो उसका नाम है दोस्तों वो है महोदरी माता। कौन सी? महोदरी माता। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है, हो जाएगा। आगे देखिए, आई जी माता किसकी कुलदेवी है? तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बता रहा हूँ आई माता, ठीक है। और आई माता के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि आई माता का जो मंदिर है वो दोस्तों बिलाड़ा जोधपुर में है। कहाँ पर है? बिलाड़ा जोधपुर में, ठीक है। और यहाँ पे आई माता के बारे में पूछा गया है कि ये कौन सी, अ, कौन से वंश की कुलदेवी है। तो दोस्तों ये देखिए आई माता है, ये सिरवी जाति के क्षत्रिय राजवंश की कुलदेवी है। कल मैंने आपको बताया था, अगर आपने 43 नंबर की जो क्विज है वो देखी होगी तो मैंने आपको बताया था आई माता है वो रामदेव जी की शिष्या थी, अतः उन्होंने भी छुआछूत दूर करने तथा हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित करने का प्रयास किया था। किसने? आई माता ने। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, इनका जो मुख्य मंदिर बिलाड़ा जोधपुर में तो है ही, इनके मंदिर के दीपक से ज्योति से केसर टपकती है, ठीक है। और यहाँ के दीपक की ज्योति से दीवार है वो काली नहीं होती, ये भी आपको इसमें याद रखना है। जैसे अगर अपन कोई दीपक रख दें तो दोस्तों दीवार है वो काली हो जाती है, लेकिन इनके मंदिर की एक खासियत है कि वहाँ पर जो दीपक जलता है तो उसकी दीवार है वो काली नहीं होती, वैसी की वैसी रहती है। और इनकी दीपक की ज्योति से केसर भी टपकती है, ठीक है। आई माता मुख्य मंदिर कहाँ पर है? बिलाड़ा जोधपुर में, जाके आना कभी मौका मिले तो, ठीक है। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कौन सा युग में असंगत है? कौन सा युग में असंगत है? तो यहाँ पे देखिए कैला देवी है, ये यादव राजवंश की कुलदेवी मानी जाती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे देखिए करणी माता, करणी माता राठौड़ वंश की कुलदेवी मानी जाती है, ये भी इसमें सही है। ज्वाला माता, पहले जीर्ण माता ले लेते हैं, जीर्ण माता चौहान शासकों की कुलदेवी मानी जाती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ज्वाला माता, अब आप ऐसे मत बोल देना कि चौहान, अ, शासकों की जो कुलदेवी है वो तो आशापुरा माता है, ठीक है, और जीर्ण माता नहीं है। तो दोस्तों चौहान अलग-अलग है, ठीक है। कोई रणथंभौर का चौहान है तो कोई सांबर के चौहान है, कोई जालोर के चौहान है, कोई सिरोही के चौहान है, ठीक है, कोई नाडोल पाली के है। तो आपको याद रखना है कि चौहान कोई से भी हो सकते हैं, ठीक है, तो सबकी अलग-अलग है। ठीक उसी प्रकार मैं आपको देखिए यहाँ पे बताना चाहता हूँ, जो कछवाहा राजवंश है इसकी कुलदेवी मानी जाती है कौन सी? तो जमवाय माता, ठीक है। और अब यहाँ पे ही देखिए जो ज्वाला माता है, ठीक है, ये खंगारोत खंगारोत होते हैं, राजपूत होते हैं खंगारोत, ठीक है, और उन्हीं की कुलदेवी है ये ज्वाला माता, ठीक है, उन्हीं की कुलदेवी है ये ज्वाला माता। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए कछवाहा दे रखा है, ठीक है, तो कछवाहा इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। ये आते हालांकि खंगारोत है वो कछवाहा में ही आते हैं, कछवाहों की ही एक शाखा है वो है खंगारोत, और खंगारोत की कुलदेवी है ज्वाला माता। यहाँ पे कछवाहा गलत दे रखा है, इसलिए अपना C number option right answer हो जाएगा। आगे देखिए, किस देवी के मंदिर की ज्योति से केसर टपकती है? तो मैंने भी आपको बताया था दोस्तों, आई माता बिलाड़ा जोधपुर में, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आई माता, तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कौन सा युग्म असंगत है? एक तरफ हिंज-, हिंगलाज देवी तनोट दे रखा है, दूसरा देखिए छींच माता बांसवाड़ा में है, इनका मंदिर बिल्कुल सही है। मनसा देवी का जो मंदिर है वो दोस्तों चूरू में है, और शाकंभरी माता का जो मंदिर है वो सांबर में है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आ, कौन सा सही है इसमें बताइए दोस्तों, जल्दी से उत्तर सोचिए क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है दोस्तों मनसा माता, छींक छींच माता, शाकंभरी माता और हिंगलाज देवी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यहाँ पे हिंगलाज देवी। अब क्यों है या मैं आपको बता देता हूँ। देखो हिंगलाज देवी के बारे में, देखिए हिंगलाज देवी का जो मुख्य मंदिर है वो दोस्तों पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लासवेला गांव में बना हुआ है, ठीक है। और इनका जो अन्य मंदिर है वो दोस्तों एक तो लोद्रवा जैसलमेर में है, यहाँ पे तनोट दे रखा है जो कि गलत है, ठीक है। लोद्रवा जैसलमेर में है इनका हिंगलाज माता का मंदिर, और दूसरा मंदिर है दोस्तों नारलाई जोधपुर में, ठीक है। तो यहाँ पे गलत दे रखा है, तो अपना राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए लांगुरिया गीत का संबंध है, तो मैंने अभी आपको बताया था केला देवी, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए किस लोक देवी का मठ, सॉरी किस लोक देवी, किस लोक देवी का मंदिर मठ कहलाता है? तो वो है दोस्तों करणी माता। करणी माता का जो मंदिर है वो मठ कहलाता है। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे दधिमती माता का संबंध किस स्थान से है? तो यहाँ पे देखिए दधिमती माता का जो संबंध है वो किस स्थान से है ये अपने को इसमें बताना है। देखिए दधिमती माता का जो मुख्य मंदिर है वो गोठ मांगलोद नागौर में है और दधीच ब्राह्मणों की ये कुलदेवी है, ठीक है। तो गोठ मांगलोद नागौर में इनका मुख्य मंदिर है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए मूठ से पीड़ित व्यक्ति के इलाज के लिए किस देवी को पूजा, किस देवी की पूजा की जाती है? ठीक है, किस देवी की पूजा की जाती है? तो वो है दोस्तों इसमें बदाना माता। कौन सी माता? बदाना माता। तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, बदाना माता। ठीक है, बदाना माता का जो मुख्य मंदिर है वो कोटा में है और पीड़ित व्यक्ति का इलाज किया जाता है, यानी कि जादू टोना से पीड़ित व्यक्ति का इलाज है वो किया जाता है, जिसको अपन बोलते हैं मूठ। ठीक है, और इनका मंदिर है कोटा में। तो इसका right answer B number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, सुराणा व दुग्गड़ जाति की कुलदेवी माँ सुसवाणी का धाम कहाँ स्थित है? सुराणा व दुग्गड़ जाति की कुलदेवी माँ सुसवाणी का धाम कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों बीकानेर में। तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस देवी को थार की वैष्णो देवी कहा जाता है? तो कौन सी देवी को थार की वैष्णो देवी कहा जाता है? तो वो है दोस्तों यहाँ पे देखिए, जो तनोट देवी है इसको थार की वैष्णो देवी कहा जाता है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से गलत युग्म को चिन्हित कीजिए। गलत युग्म को चिन्हित कीजिए। यहाँ पे देखिए शिला देवी का मंदिर है वो कहाँ पर है? आमेर में, बिल्कुल सही है। ठीक है, और सचिया माता का मंदिर है वो ओसिया जोधपुर में है, बिल्कुल सही है। करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में है, ये भी इसमें सही है। यहाँ पे सकराय माता सीकर में दे रखा है, ठीक है, और सकराय माता का मंदिर आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों कहाँ पर है। तो इनका जो मंदिर है सकराय माता का, ये दोस्तों झुंझुनू जिले में है। कहाँ पर है? झुंझुनू जिले में इनका मंदिर है, ठीक है। और इनका अन्य नाम है वो शाकंभरी माता भी है। ये चौहानों की इष्ट देवी है और खंडेलवाल की कुल देवी है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो सकराय माता सीकर गलत दे रखा है, यहाँ पे झुंझुनू होना चाहिए था। आगे देखिए, निम्न में से किस देवी को थार की वैष्णो देवी कहा जाता है? तो थार की वैष्णो देवी है ये किसको कहा जाता है? तो ये तनोट माता को थार की वैष्णो देवी कहा जाता है। तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 106 नंबर प्रश्न है, धोलागढ़ देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? धोलागढ़ देवी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ये है दोस्तों अलवर जिले में। तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। धोलागढ़ देवी का मंदिर है ये अलवर जिले में है। नेक्स्ट है, किस संप्रदाय में भगवान के भोग लगाते समय गाए जाने वाले भजन को आरोगणा कहा जाता है? किस संप्रदाय में भगवान के भोग लगाते समय गाए जाने वाले भजन को आरोगणा कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों निष्कलंकी संप्रदाय। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बेणेश्वर धाम की स्थापना किस संत ने करवाई? बेणेश्वर धाम की स्थापना किस संत ने करवाई? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है संत माओ जी ने, ठीक है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें बहुत ही अच्छा प्रश्न है, संत मावजी की वाणी, संत मावजी की वाणी यानी कि उपदेश क्या कहलाती है? तो संत मावजी की वाणी है वो क्या कहलाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें चोपड़ा, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान की प्रसिद्ध कृष्ण भक्त मीरा का जन्म का नाम क्या था? राजस्थान की प्रसिद्ध कृष्ण भक्त मीरा का जन्म का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें प्रेमल। ठीक है, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोक संत जाम्भोजी ने किस देवता के नाम स्मरण करने पर जोर दिया? लोक देवता जाम्भोजी ने किस देवता के नाम स्मरण करने पर जोर दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, वो देवता थे विष्णु जी। ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विश्नोई संप्रदाय के लोग किस पशु को पालना पसंद नहीं करते? विश्नोई संप्रदाय के लोग हैं वो कौन से पशु को यानी कि किस पशु को पालना पसंद नहीं करते? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें भेड़। भेड़ को पालना पसंद नहीं करते विश्नोई संप्रदाय के लोग। आगे देखिए, विश्नोई के धर्म संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? तो ये तो सबको पता होगा, वो है जाम्भोजी। ये विश्नोई धर्म के संस्थापक माने जाते हैं। आगे देखिए, इसमें 114 नंबर का प्रश्न है, नाथ द्वारा मंदिर में स्थित श्री नाथ जी की मूर्ति कहाँ से लाई गई थी? तो दोस्तों नाथ द्वारा मंदिर में श्रीनाथ जी की जो मूर्ति है वो कहाँ से लाई गई थी? तो ये लाई गई थी दोस्तों कहाँ से? वृंदावन से। ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दादू जी के शिष्य ने अपनी रचना भक्तमाल में दादू के बावन शिष्यों का नाम उल्लेख किया है। देखिए, संत दादू जी के बावन शिष्यों का नाम उल्लेख किया है किस शिष्य ने अपनी रचना भक्तमाल में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें किसने? तो वह है राधोदास ने। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, दादू पंथ के बावन स्तंभ किन्हें या किसे कहा जाता है? दादू पंथ के बावन स्तंभ किसे कहा जाता है? तो वो, वो है दोस्तों किसे? तो दादू जी के बावन शिष्यों को बावन स्तंभ कहा जाता है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 117 नंबर प्रश्न है, भक्तिमती मीरा के पति कौन थे? भक्तिमती मीरा के पति कौन थे? तो दोस्तों कौन थे? तो वो है भोजराज। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक चोपड़े में संत मावजी ने स्वयं को कृष्ण का अव, कौन सा अवतार घोषित किया है? एक चोपड़े में संत मावजी ने स्वयं को कृष्ण का कौन सा अवतार घोषित किया है? तो वो है दोस्तों कौन सा अवतार? तो वो है दसवां अवतार। ठीक है, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संत मावजी का देहावसान हुआ। तो दोस्तों संत मावजी का जो देहावसान है यानी कि उनकी मृत्यु है वो कहाँ पर हुई थी?
तो वो हुई थी दोस्तों कहाँ पर? तो ये हुई थी शेषपुर में। कहाँ पर? शेषपुर में। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से क्या पंच ककार में शामिल नहीं है? तो यहाँ पे पूछा गया है दोस्तों जो पंच ककार में, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों पंच ककार में शामिल नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा, तो वो है काजल, ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आज आपको जो 44 नंबर की क्विज थी वो मैंने आपको कंप्लीट करवा दी है। अगर आपने पिछली अगर 43 क्विज अगर नहीं देखी है तो दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में एक पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, ठीक है, वो है प्लेलिस्ट, ठीक है, और उस प्लेलिस्ट का नाम होगा दोस्तों राजस्थान कला संस्कृति एवं क्विज, ठीक है, राजस्थान कला संस्कृति क्विज के नाम से होगा वो फोल्डर। तो आप उस लिंक पे जाके पिछली जो सारी क्लासें हैं वो देख सकते हैं। Aaradhya RAS ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।